बुपेश बगेल जी टीएस सिंग्देव जी अर्विन नेताम जी श्रीमती गंगा पोटाई जी शंकर धुर्वा जी भाया राम सिनहा जी पार्टी के हमारे सब कारेकरता यूथ कॉंग्रेस, महिला कॉंग्रेस, सेवा दल, NSUI के हमारे सब लोग, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां दिल से बहुत-बहुत स्वागत, आप दूर-दूर से आए, इतनी गर्मी का समय है, आपने अपना किम्ती समय मुझे दिया, इसके लि जै जोहार, जै जोहार, दिल्ली में नरेंद्र मोदी की सरकार, 36 गड़ में, रमन सिंग जी, बीजेपी की सरकार, और जहां भी मैं जाता हूँ, 36 गड़ में हमेरे हर भाशन में कहता हूँ, कि 36 गड़, अमीर प्रदेश है, इसमें जल है, जंगल है, जमीन है, माइन्स है, आपके पास सब कुछ है, मगर 36 गड़ की जंता, गरीब है, क्योंकि जो आपका पैसा है, आपका धन है, वो आपको नहीं मिलता, आपसे छीना जाता है, और हिंदुस्तान के, और 36 गड़ के सबसे अमीर लोगों को दिया जाता है, 36 गड़ की 40 प्रतिशत जंता, गरीबी रेखा से नीचे है, हिंदुस्तान का सबसे गरीब प्रदेश 36 गड़ है, मगर आपके पास सब कुछ है, और इसका कारण है, कि आपकी जो सरकार है, रमन सिंग जी की सरकार है, वो भरष्ठ है, और वो जो आपका है, वो आपको नहीं देती है, और आपसे छीन कर, अपने 5, 10, 15 मित्रों को देती जाती है, मैं ब्रष्ट चार के दो तीन उधारन आपको देना चाहता हूँ, मोधी जी जहां भी जाते हैं, कहते हैं, कि वो ब्रष्ट चार के खिलाफ लड़ाई लड़ते हैं, मगर 36 गड़ आते हैं, तो आपको ये नहीं बताते, कि 36 गड़ के चीफ मिनिस्टर, एक भ्रष्ट व्यक्ति हैं, तीन उधारन देना चाहता हूँ, शिट फंड घोटाला, पाँच हजार करोर रुपे, पाँच हजार करोर रुपे, 36 गड़ की जनता का पैसा, शिट फंड घोटाले में गायब हुआ, 36 गड़ के चीफ मिनिस्टर ने मेले किये, प्राइवेट कंपनियां बुलाईं, जनता ने अपना पैसा उन कंपनियों में डाला, कुछी समय बाद, कंपनियां गायब हो गई, और आपका जो पैसा था, कंपनियों के साथ आपका पैसा भी गायब हो गया, 60 लोगों की मृत्य होई, एफायार, 310 एफायार दर्ज हुए, मगर कोई जेल नहीं गया, किसी पर कारवाई नहीं हुई, क्योंकि चिट फंड स्कैम में, चीफ मिनिस्टर का नाम, पूरा प्रदेश जानता है, कि कारवाई इसले नहीं हुई, क्योंकि चीफ मिनिस्टर कारवाई नहीं चाहता है, दूसरा उधारन, पीडियेस का स्कैम हुआ, 36,000 करोर रुपे, 36 गड की जनता का पैसा चोरी क्या गया, गायब हुआ, डाइरी मिली, डाइरी में लिखा था, कि सी एम मैडम को पैसा दिया, डॉक्टर साहिब को पैसा दिया, और मैं रमन सिंग जी से पूछना चाहता हूँ, ये सी एम मैडम कौन है, ये डॉक्टर साहिब कोन है, जिनका नाम नान गोटाले की डाइरी में, पीडियेस कैम में निकला, और अगर चीफ मिनिस्टर उसका जवाब नहीं देना चाहते, तो पिर चीफ मिनिस्टर चाहिए जनता को ये बात समझाएं, कि जब पाकिस्तान में, पाकिस्तान का प्रधान मंत्री, जेल जाता है, क्योंकि उसका नाम पैनमा पेपर्ज में निकलता है, तो उसके खिलाफ चीफ मिनिस्टर का पुत्र का नाम, जब पैनमा पेपर्ज में आता है, तो उसके खिलाफ चीफ मिनिस्टर के कारवाई क्यों नहीं होती, पाकिस्तान जैसे देश में, पाकिस्तान जैसे देश में वियक्ति को जेल में डाल दिया, पैनमा पेपर्स के लिए मगर 36 गड़ में चीफ मिनिस्टर के बेटे का नाम आता है और उसके खिलाफ कोई कारवाई नहीं होती तो पहली बात आपके चीफ मिनिस्टर भरष्ट है और मोदी जी भरष्ट है दूसरी बात रमन सिंग जी के 15 साल हो गए और आज 36 गड़ में 40 लाक युवा बेरोजगार है 65 प्रतिशत जमीन में सिचाई नहीं है कि 75,000 एकर जमीन आदिवासियों से चीन कर रमन सिंग जी ने अपने मित्रों को दिलवाई और तक्रीवन 60,000 टीचर के पोस्ट सरकारी पोस्ट आज खाली है जहां भी रमन सिंग जाते हैं मोदी जी जाते हैं कहते हैं वो रोजगार देंगे नरेंद्र मोदीजी ने वाइदा किया था एक साल में दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा मगर 36 गड़ की सचाई है कि ना आपको रोजगार मिला ना सरकारी पोस्ट भरी गए उल्टा आपसे छीन कर आउट्सोर्सिंग के मादियम से बाकी प्रदेश के लोगों को यहां रोजगार दिया जाता है तो मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी की सरकार यहां बनेगी आउट्सोर्सिंग को हम बंद करके दिखा देंगे अगर रोजगार मिलेगा तो 36 गार की जंता को प्राइब लोगों को रोजगार मिलेगा कि मैंने जमीन की बात की मैंने आपसे कहा कि रमन सिंग्च जी ने हजारों एकर जमीन किसानों से आदिवासियों से छीनी का अग्रेस पार्टी आएगी तो मैनिफेस्टों में हमने लिख दिया है टी एफ सिंग देऊ जी ने मैनिफेस्टों बनाया उसमें हमने लिख दिया है गाउं के हर परिवार को जिनके पास जमीन नहीं है हर परिवार को हम जमीन देने वाले है पिछले साड़े चार साल में नरेंद्र मोदी जी ने तीन लाख पचास हजार क्रोड रुपे हिंदुस्तान के 15 सबसे अमीर लोगों का माग किया है आप सोचिए मन्रेगा को चलाने के लिए पूरे साल में 35,000 क्रोड रुपे लगते हैं उससे दस गुना जादा पैसा नरेंद्र मोदी ने अकेले अपने मित्रों को दिया है उनका कर्जा माग किया है विजय मालिया दस हजार क्रोड रुपे लेके भाग गया नीरव मोदी 35,000 क्रोड रुपे लेके भाग गया उसके साथ महुल चौक से भी भाग गया ललित मोदी पैसा लेके भाग गया अनिलंबानी को नरेंद्र मोदी जी ने 30,000 क्रोड रुपे दिये मगर जब 36 गर का किसान मोदी जी के पास हाथ जोड़के जाता है और मोदी जी से कहता है कि आप मेरा भी थोड़ा सा कर्जा माफ कर दीजिए तो नरेंद्र मोदी जी और देश के फाइनांस मिनिस्टर पंद्रा लाग का वाइदा किया उन्होंने आपसे कहा कि दो करोड युवाओं को रोजगार देंगे उन्होंने आपसे कहा कि किसानों को सही धाम दिलवाएंगे उन्होंने आपसे कहा कि किसानों का कर्जा माफ करेंगे कि साड़े चार साल हो गए एक वाइदा पूरा नहीं हो अब आप मेरी बात चुनिए पंजाब में चुनाव था जैसे आज 36 गड़ में है और मैंने वहां कहा कि अगर पंजाब में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आईगी तो दस दिन के अंदर पंजाब की सरकार किसान का कर्जा माफ कर डालेगी अब आप पंजाब में फोन लगाईए अगर आप किसी को पंजाब में जानते हैं फोन लगाईए उनसे पूछिए राहुल गांदी आया था उसने हमें कहा कि पंजाब में चुनाव के बाद कर्जा माफ हुआ पं कॉंग्रेस पार्टी ने किसानों का कर्जा माफ करनाटक में चुना हुआ वही मैंने बात बोली अगर नरेंद्र मोधी साड़े तीन लाग करोर रुपए माफ कर सकता है तो करनाटक की कॉंग्रेस की सरकार कर्जा माफ कर सकती है और मैं आपको यहां यही कहना चाहता हूं देखिए रमान सिंग जी बड़े उद्योग पतियों की मदद करते हैं आपका पैसा छीन कर उनको देते हैं मोदी जी ने साड़े तीन लाग क्रोड रुपे माफ किया कि मेरे परिवार का 36 गड़ की गरीब जंता के साथ किसानों के साथ आदिवासियों के साथ पुराना रिष्टा है कि आप सब इंद्रा गांधी जी को जानते हो और मैं आपको यहां आश्वासन देना चाहता हूं और मैं खोकले शब नहीं प्रयोग करता मैं जूट नहीं बोलता हूं मैं आपको यहां गैरंटी करके किसानों के बाद कॉंग्रेस पार्टी की सरकार के बनने के बाद आप दस तिन गिनना एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस और दस दिन के अंदर मैं आपको गैरंटी कहके कहता हूं किसानों का च्छतिस गड़ में कर्जा माफ करके दिखा देंगे अब दूसरी बात सुनिए अब दूसरी बात सुनिए अभी मैंने खतम नहीं किया अभी मैं किसानों की बात कर रहा हूं उसके बाद मैं आधिवासियों की बात करूंगा और फिर मैं युवाओं की बात करूंगा मगर अब एक किसानों के लिए में रिर दो तीन और बाते है कि मोदी जी ने रम अन्सिंग जी ने आपसे कहा था कि हम आपको सही दां दिलवाएंगे और आपको बोनस भी है और उन्हों ने कहाँ था धान के लिए के बंदना पैसा मिलता है कि अपन्द्रासो मिलता है अब चत्रीस गड़ की साना अच्छी तरह सुन लो कि कॉंग्रेस पार्टी ने मैनिफेस्टों में लिख लिया है और मैं आपको स्टेट से कह रहा हूं कि चुनाओं के बाद कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आने के बाद पच्छिस सो रुपए आपको धान के लिए मिलेंगे रमन सिंग्छी ने कहा कि मैं बोनस दूंगा और वह बोनस आपको नहीं दिया तो मैं स्टेट से चत्रिस गर के किसानों को बताना चाहता हूं जो वाइदा उन्होंने किया था जो वाइदा उन्होंने किया उसको भी कॉंग्रेस पार्टी पूरा करेगी तो बोनस तो हम आपको देंगे चुनाओ के बाद हम आपको बोनस देंगे मगर जो धोका उन्होंने आपको दिया जो दो साल के लिए उन्होंने आपको बोनस नहीं दिया उन दो सालों का भी बोनस कॉंग्रेस पार्टी उनकी तरफ से आपको देगी जो काम जो वाइदा उन्होंने किया जो उन्होंने आप से कहा था दो साल बोनस देंगे नहीं दिया चलो वह भी हम किसानों को देंगे अब बात करना चाहता हूं किसानों की और युवाओं की 36 गड़ में लाखों युवा बेरोजगार हैं और किसान को सही दाम नहीं मिलता मंडी में जाते हो आपसे कहते हैं भाईया अभी आप ठेरिये वहां पर आपको गुमाते हैं और आपको सही दाम नहीं देते हैं और आपके डिस्ट्रिक्ट में बस्तर में कोई कार खाने नहीं कोई इंडस्ट्री नहीं तो हमने मैनिफेस्टों में निर्ने ले लिया है चुनाओ के बाद हर ब्लॉक में हर डिस्ट्रिक्ट में कॉंग्रेस पार्टी फूड प्रोसेसिंग का कार्खाना लगाएगी जो भी आप उगाते हो चाहिए वो धान हो सब्जी ओ फल हो उसको आप जाके सीधा फूड प्रोसेसिंग कार खाने में बेचेंगे फैक्टरी में आपको सही दाम मिलेगा और जब आप फैक्टरी में अनाज को बेचने जाएंगे अपनी फल या सब्जी को बेचने जाएंगे तो उसी फैक्टरी में आपके बच्चों को आपके बेटेओं को बेटियों को रोजगार मिलेगा और मैं चाहता हूं कि जैसे पंजाब और हर्याना आज हिंदुस्तान के अग्रिकल्च्रल सेंटर माने जाते हैं क्रिशी के सेंटर माने जाते हैं मैं चाहता हूं कि पांच साल के अंदर चत्तिसगर्ड और मध्यप्रदेश दोनों हिंदुस्तान के क्रिशी के सेंटर बन जाएं और पूरे देश को पता लगे कि चत्तिसगर्ड और मध्यप्रदेश देश को भोजन पल और सबजी दिलवाते हैं यह सपना है यह विजन हैं और इसको हम पूरा करेंगे रोजगार की बात थोड़ी करना चाहता हूं युवां से देखिये चाइना 24 घंटे में 50,000 युवाओं को रोजगार देता है नरेंद्र मोधी जी ने शिक्षा की बात की रोजगार की बात की मगर नरेंद्र मोधी की सरकार पूरे हिंदुस्तान में 24 घंटे में सिर्फ 450 युवाओं को रोजगार देपाती है क्योंकि बैंक का पूरा का पूरा पैसा भाई और बेनों हिंदुस्तान के बैंक का साड़े बारा लाख करोर रुपए नरेंद्र मोधी ने हिंदुस्तान के पंद्रा सबसे अमीर लोगों को दे दिये हैं कि हमारी सोच अलग है कि हम चाहते हैं कि वह बारा लाक करोर रुपया कि छतिसगर मद्यप्रदेश राजिस्तान उत्तर प्रदेश बिहार कि किसानों को युवाओं को महिलाओं को यह पैसा दिया जाए हम इस पैसे को बाटना चाहते हैं हम चाहते हैं कि छतिसगर के युवा लाखों युवा बैंक से लोन लेकर अपना छोटा सा बिजनस अपनी छोटी सी फैक्टरी बनाएं और देश को रोजगार देने का काम शुरू करें है नरेंद्र लोगोनों को अधिजी ने तीजोरी की चावी 15 ओण 7 हम तीजोरी की चावी करोणों लोगों को देश के आदिवाशियों को किसानों को पिछड़ों को दलितों को मजदूरों को महिलाओं को देना चाहते हैं हम आप में भरोसा करते हैं मोदी जी 15 लोगों में भरोसा करते हैं हम देश की करोणों जंता में भरोसा करते हैं कि यूपिया की सरकार थी हम जमीन अधिकरन बिल लाए अधिवासी बिल लाए पेशा कानून लाए लक्ष क्या था कि किसानों की जमीन आधिवासी की जमीन की रक्षा की जाए अगर आधिवासी की जमीन है तो उसे जमीन दी जाए अगर उसका जल है उसका जंगल है उसकी जमीन है तो उसका फाइदा आधिवासी को मिले और अगर किसान की जमीन है तो चीफ मिनिस्टर या ब्यूरोक्रैट पाँच मिनट में उस से जमीन ना चीन पाए यह लक्ष था और हम यह कानून लाएं जमीन अधिकरन बिल के माधियम से किसान को मार्केट ट्रेट से चार गुना जादा अपनी जमीन के लिए पैसा मिलता आधिवासियों को पत्ता मिलता उनकी जमीन मिलती उनका हक मिलता मगर रमन सिंग जी ने ना पैसा कानून लागू किया ना ट्राइबल बिल लागू किया ना जमीनी अधिकरन बिल लागू किया और मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी की सरकार यहां बनेगी आधिवासी बिल पैसा कानून और किसानों की शाएक करने वाला उसमीनी अदिकरन बिलहम लागू करेंगे और आपका हकम आपको देंगे को आप पिछडों के लिए जैसे अदिवासी के लिए और दलितों के लिए सो Capital खोलेंगे और आपको स्कॉलर्शिप्स दिल वाएंगे हम चाहते हैं कि ब्रदेश के हर भी अक्ति को लगे कि एक कॉंग्रेस पार्टी की सरकार नहीं है ये मेरी सरकार है और इस सरकार में मेरी आवाज सुनाई देती है जो मेरे दिल में है जो मेरा दर्द है उसको मेरी सरकार समझती है तो हम किसी एक जात के लिए किसी एक घर्म के लिए किसी एक डिस्ट्रिक के के लिए काम नहीं करना चाहते हैं हम 36 गड़ की जनता के लिए काम करना चाहते हैं हर डिस्ट्रिक्ट के लिए हर जात के लिए हर धर्म के लिए सब लोगों के लिए हम काम करना चाहते हैं और इसलिए मैं यहां आया हूं कि कि मैं आप से कहना चाहता हूं पंद्रा साल चत्तिसगर का जाया हुआ है और अब आपके उपर है आप बीजेपी को चुन सकते हो और चत्तिसगर का पूरा का पूरा धन आप रमन सिंग और उनके मित्रों को दे सकते हो या फिर आप कॉंग्रेस पार्टी को चुन सकते हो और अगर आपने कॉंग्रेस पार्टी को चुना तो कॉंग्रेस पार्टी आपके लिए सरकारी स्कूल सरकारी कॉलेजिस सरकारी हस्पताल रोजगार किसानों का कर्जा माफ गरीमों को जमीन आदिवासियों को शिक्षा देने का काम करेगी निन्ने आपके उपर है मगर आप एक बाद याद रखिए मोधी जी आते हैं लंबे वाइदे करते हैं कि दो करोर युवाओं को र्यूजगार का के फंद्रा-ляется हर बैंकक अकाउंट बे नोट-बंधी गब्बर सिंग्ते का अब अब नोट-बंधी की बात नहीं करते हैं अब घबर सिंह ट्वी aik सिबात नहीं करते मैं ठाई अब चोकीदार ब्रषटाचार की भी बात नहीं करता है आपने देखा होगा कि 30,000 क्रोर रुपए अंभानी जी को दिए एक है गगए अब प्रश्ट अब चोकीदार ब्रश्टाचार की बात नहीं करता है जहां भी móड दैता है जो अब आप मेरे भाषन देखिए 14 साल से मैं राजनेती में हूँ मेरा कोई भी आप भाषन देख लीजिए और उसमें आपको एक जूटा वाइदा मिल जाए एक वाइदा जूटा चाहे वो किसानों की जमीन की बात हो चाहे वो मन्रेगा की बात हो चाहे वो भोजन की अधिकार की बात हो चाहे वो आदिवासी बिल की बात हो नियामगिरी की बात हो किसान के कर्जा माव की बात हो जो भी मैंने कहा है मैं करके दिखाता हूँ कि क्योंकि मैं आपका आदर करता हूं कि मैं आपकी इज़त करता हूं कि और मैं यह बात समझता हूं कि राजनेती में जनता के साथ रिष्टा सबसे जुरूरी चीज़ होती है कि और मैं जानता हूं कि अगर मैं यहाँ आकर आपकोजूट बोलूँँगा जूटे वाजदे करूँगा तो शायद एक आप पर अप मेरी बात सुनोगे है मगर दूसरी बार मैं यहाँ गांगा है मैं तो आप जैसे मोदी जी को कहते हो कि भहिया देखो जूट बुलता है तो दूसरी बार बात नहीं चलेगी तो मैं आप से लंबा रिष्टाबनाना चाहता हूं और मैं चाहता हूं कि आप में और मुझमें uży हूं कि मैं आप पर भरुशा कर पाऊं कि और आप मेरे कि आप यह मान कर चलो कि बस्तर का एक सिपाई कि दिल्ली में लोकसवा में आपके लिए बैठा हुआ है उसका नाम राहूल गांदी और जब भी कि आपको मेरी जरुरुत पड़े आप सिर्फ मुझे बुलाओ और मुझे बताओ बस्तर को क्या चाहिए मैं करके आपको दिखा दूँगा कि आप सब दूर दूर से आए गर्मी का समय है आपने इतने प्यार से मेरी बात सुनी और पिछली बार बस्तर ने कॉंग्रेस पार्टी को दिल से समर्थन किया तो मैं आपको धन्यवाद भी करना चाहता हूं कि आप हमारे साथ पिछले चुनाओं में खड़े हुए थे एक कमी रह गई थी हम चुनाओं नहीं जीत पाएं मगर इस बार कॉंग्रेस पार्टी चुनाओं जीतने जा रही है और जनता की हम सरकार बनाएंगे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जहिन अब मैं ब्लॉग कांग्रेस कमिटी के अध्यक्स थागुराम कस्याप को अभार प्रदर्शन के लिए अमादित करता हूं चोखी दार चोखी दार अगरेस पांटी कांगरेस पांटी चाट